नमस्कार दोस्तों, निफ्टी चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सबको खूब कॉन्ग्रेचुलेशंस। जो हमने 20-25 दिन पहले जो टारगेट दिया था 18,440 एग्जैक्टली वही हिट हुआ। और इधर दिया था bank nifty का 44,140 एग्जैक्टली वही हिट हुआ। तो आप सबने, मुझे उम्मीद है कि आपने अपने अपने प्रॉफिट बुक कर लिए होंगे जिन्होंने पोजिशनल ट्रेड ले रखी थी। और अब अगली नेक्स्ट पोजिशनल ट्रेड हम कोशिश करेंगे आपको जल्दी से बताएं, क्योंकि एक बार 18,440 क्रॉस हो जाए तब हम आपको बताएंगे कि अगला ट्रेड सेटअप क्या बन रहा है, चार्ट की फॉर्मेशन क्या बन रही है। अभी आज को हम देखते हैं तो 18,003 यहाँ पे 339 के ऊपर मैंने कहा था 18,300 की कॉल लेनी है और आपके टारगेट होंगे 18,377, 390, 428, 440, 446, 450। एग्जैक्टली हमारे जो आज के इंट्राडे ट्रेडिंग के टारगेट में वो भी हिट हुए और इससे इसमें भी हमें शानदार रैली देखने को मिली। लाइव सेशन में भी जब निफ्टी यहाँ थी तब भी मैंने बताया कि अब ले लो, ये वाली जब कैंडल बन नहीं रही थी, मैंने 15 मिनट क्लोज भी नहीं होने दिए, मैंने उससे पहले ही अपने एक्सपीरियंस से बता दिया कि आप अभी ले लो निफ्टी को, क्योंकि ये कैंडल लंबी बन गई थी काफ़ी, तो उससे पता चलता है कि ये ब्रेकआउट है। उसमें फिर 5-5 मिनट की 3 कैंडल की क्लोज होने की होने की वेटिंग वेट नहीं करनी पड़ती। तो उसी एक्सपीरियंस से मैंने आपको बता दिया था और वहां से भी हमें एक अच्छे खासे टारगेट देखने को मिले। अब उसके बाद आते हैं हम bank nifty पर। bank nifty में भी जैसे कि आपको बताया था कि अगर यहाँ पे भी मिले 43,680, यहाँ पे मिले तब भी बाय करना है, यहाँ पे और भी बाय करना है, तो हर जगह पे बाय करना था। यहाँ पे भी बताया था बाय कर लेना, तो यहाँ पे आपको कहा था पुट, तो यहाँ पे 44,072, पहले तो यहाँ से काफ़ी स्ट्रगल हुई मार्केट की, तो खैर जैसे ही 15 मिनट की कैंडल क्लोज हुई हम पुट में से निकल गए, पर जो हमारे पोजिशनल टारगेट थे वो हमारे जरूर हिट हुए चौवालीस एक सौ चालीस। ये मैंने कहा भी था कि चाहे मैं यहाँ पे पुट दे रहा हूँ पर फिर भी 44,140 जो पोजिशनल ट्रेड लेके बैठे हैं वो जरूर लेके रखना। बाकी जो इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए ट्रेड थी वो मैंने कहा था कि 44,250 230 जब तक निकल ना जाए तब तक आपने नेक्स्ट ट्रेड नहीं लेनी। तो bank nifty में भी हमें एक अच्छी खासी रैली देखने को मिली। उसके बाद आते हैं फिन निफ्टी पर। फिन निफ्टी ने आज कोई मूवमेंट नहीं दी सारा दिन, और यहाँ से हमने 90,563 के ऊपर जो कॉल ली थी वो वहीं घूम फिर कर वहीं आ गई। तो 19,600 का टारगेट हमें जरूर छोटा सा मिला 10-15 पॉइंट का, पर उसमें कोई खास प्रॉफिट नहीं हुआ। तो इस तरह से हम 15-20 दिन पहले ही आपको बता देते हैं कैलकुलेट करके कि अब निफ्टी, bank nifty और फिन निफ्टी ने किस तरफ जाना है और मोमेंटम कैसा है। जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, फिर ऐसा मौका नहीं मिलेगा। तो उसके साथ साथ नीचे फ्री टेलीग्राम चैनल के लिंक दिए हैं, वो भी जरूर क्लिक कीजिए, वहां से आपको हम साथ साथ गाइड करते रहते हैं। आज भी हमने साथ साथ आपको गाइड करते गए कि जैसे जैसे निफ्टी ऊपर जा रही थी मैं बताता गया कि कौन कौन से चैलेंज आगे आने वाले हैं और यहाँ से मार्केट गिर भी सकती है, उठ भी सकती है, सब कुछ मैंने बताया था। तो इस तरह से टेलीग्राम चैनल पे हम आपके साथ साथ रहते हैं। उसके अलावा नीचे डीमैट अकाउंट के जो लिंक दिए हैं वहां पर जरूर क्लिक कर लीजिए, क्योंकि वहां से जो आप ट्रेडिंग अकाउंट खोलेंगे वो तेज तरार खुलेगा, क्योंकि वो सारे मैंने वही कंपनीज के लिंक दिए हैं जिनके सर्वर काफ़ी अच्छे हैं। तो आइए सबसे पहले हम आते हैं जो हमारा रूटीन मैटर है, क्या है, डाउ फ्यूचर। तो डाउ फ्यूचर में देखिए इस टाइम सबसे इंपॉर्टेंट लेवल जो बना हुआ है वो है इसका 20 एमा। यहाँ पे ये ये आता है 33,512 पे, 20 एमा, ये देखिए 33,512 पे। अगर इसके ऊपर अब डाउ फ्यूचर आता है तो फिर हमें एक नेक्स्ट ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है जो इसे लेके जाएगा 33,800। इसका फायदा ये होगा कि अगर इसमें ब्रेकआउट आया तो पूरे वर्ल्ड की मार्केट में ब्रेकआउट आएगा और हमारी निफ्टी को और ज़्यादा ऑक्सीजन मिलेगी ऊपर भागने के लिए। तो ये काफ़ी अच्छा होगा अगर रात को ये क्रॉस कर जाए या सुबह क्रॉस कर जाए तो हमारी मार्केट के लिए एक गैप अप ओपनिंग का प्लेटफॉर्म तैयार हो जाएगा। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम आते हैं ऑप्शन चेन पे कि ऑप्शन चेन हमें क्या बता रही है। देखिए ऑप्शन चेन हमें ये बता रही है कि मार्केट में जहां तक bank nifty का सवाल है 43,500 एक ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस नज़र आ रहा है पुट राइटर में, और सभी जगह पुट राइटर हैं। इवन 43,900, 44,000 पे टसल है पूरी बुल्स और बेयर्स के बीच में, क्योंकि ये आपको बताया था मैंने कि ये एक फाइनल टारगेट है, तो यहाँ टसल तो होनी थी, एक घबराहट तो यहाँ होनी है, यहाँ शिवरिंग होगी। ये एरिया तभी क्रॉस होगा अगर हमें गैप अप ओपनिंग मिल जाए। तभी मैंने अभी कहा ना कि अगर हमें गैप अप ओपनिंग मिल जाए तो क्या बात है। तो गैप अप ओपनिंग अगर मिले तो ये एरिया हम आराम से क्रॉस कर जाएंगे, वरना ये यहीं पे ही एक द्वंद्व युद्ध सा चलता रहेगा। बुल्स कहेंगे हम इसे क्रॉस करेंगे, बेयर्स कहेंगे ये तो ऑल टाइम हाई है तो नीचे गिरेगी अब मार्केट। तो इस तरह से यहाँ पे एक द्वंद्व युद्ध है। तो अब देखने वाली बात है कि ये लेवल 44,140 150 क्रॉस होता है या नहीं, या फिर वापस bank nifty अंधेरे की गर्त में जाएगी नीचे की ओर और, निफ्टी भी अंधेरे की गर्त में जाएगी क्या यहाँ से, और या फिर एक नए लेवल देखने को मिलेंगे पचास हज़ार, पचपन हज़ार, साठ हज़ार। देखिए ये एक मार्केट का बड़ा टर्निंग पॉइंट है, याद रखना। ये वो लेवल है, यहाँ आर या पार की पोजीशन है। यहाँ अगर पार कर गए तो हमें ऊपर के लेवल देखने को मिलेंगे, अगर नीचे रह गए तो फिर हम अंधेरे की गर्त में गहरी खाई में जाएंगे, फिर वापस फिर शायद हम नीचे की ओर सत्रह पाँच सौ, एटीन थाउजेंड की वाप-, और वापस चले जाएं। bank nifty में भी forty two thousand, forty two thousand five hundred तक फिर डिप लग जाए, कुछ नहीं पता। यहाँ से, यहाँ से कैलकुलेट करना काफ़ी मुश्किल होता है जब ऑल टाइम हाई पे मार्केट होती है। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। ये ऐसे टाइम में सबसे फर्स्ट क्लास क्या होता है, प्राइस एक्शन। देखिए प्राइस एक्शन अब भी हमारी मदद करेगा। कल के लिए प्राइस एक्शन नोट कीजिए क्या क्या रहेगा। देखिए प्राइस एक्शन हमें क्या कहता है कि ये जो लेवल है forty four thousand two sixty three, जब तक ये क्रॉस ना हो जाए तब तक फ्रेश ब्रेकआउट नहीं आएगा। आज का हाई भी कितना है, forty four thousand one fifty, exactly वही टारगेट है, वही हाई है। forty four thousand two hundred पर कॉल राइटर है और उसके ऊपर forty two thousand seventy point का अगर ऊपर गेन हो जाए उसके ऊपर, तब हमें एक फ्रेश ब्रेकआउट मिलेगा, जिसमें हमें क्या होगा, forty four thousand का कॉल राइटर ट्रैप होगा और एक तेज शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलेगी, जो हमें कहाँ लेके जाएगी, वो लेके जाएगी हमें forty four thousand four forty, forty four thousand five ninety five, forty four thousand seven forty five की ओर हमें लेकर जाएगी। और उसके भी ऊपर के लेवल जो हैं forty five thousand की रिट्रेसमेंट हमें फिर मिल सकती है। तो ये है forty four thousand four thirty eight, forty four thousand six hundred, seven forty five और forty five thousand की तक की रिट्रेसमेंट हमें देखने को मिलेगी अगर हम एक बार ये सारा एरिया हम क्रॉस कर दें। ये forty four thousand two sixty three कैसे निकाला हुआ है, ये निकाला हुआ है हार्मोनिक पैटर्न के अकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंग निकाला है। उसके साथ प्लस प्लस forty four thousand का जो कॉल राइटर है उसका रेजिस्टेंस है उसके लेवल के अकॉर्डिंग निकाला है। तीसरा Indus bank, H D F C bank और साथ साथ आई सी आई सी बैंक बड़े बुलिश मोड में है। अगर उनके भी ऊपर के हाई क्रॉस होते हैं तो उन सबको कैलकुलेट करके ये लेवल निकाला हुआ है। तो इस लेवल को याद रखिए forty four thousand two sixty three seventy.
दो सौ चौतालीस, चौवालीस, दो सौ सत्तर, दो सौ अस्सी के ऊपर, या ये लगा लीजिए 300 के ऊपर एक अच्छा ब्रेकआउट आएगा, तो इस एरिया के ऊपर पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल क्लोज होने देना, फिर उसके बाद ही लेना और फिर आपको ये टारगेट देखने को मिलेंगे। नीचे की ओर मान लीजिए मार्केट गिर जाती है तो आपने 43,900 के नीचे पुट लेनी है। 43,900 के नीचे पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल क्लोज हो तो आपने यहाँ पे पुट लेनी है। नीचे के टारगेट रहेंगे 43,778, 43,664 और 43,500 तक की रिट्रेसमेंट देखने को मिलेगी। ये क्यों लिया है forty four three thousand nine nine hundred? क्योंकि फोर्टी फोर थाउजेंड पर एक ज़बरदस्त पुट राइटिंग है। जैसे ही वो पुट राइटर 100 पॉइंट नीचे आएगा तो वहाँ से एक शॉर्ट कवरिंग आएगी, जहाँ पे हमें एक ज़बरदस्त नीचे की ओर फिर रैली देखने को मिलेगी। काफ़ी भारी गिरावट आएगी। फिर फिर 43,400 500 पे फिर से यहाँ पुट राइटर है तो एक बार यहाँ पे कॉल जरूर लेनी है। कॉल लेके जो 15 20 50 पॉइंट मिले तो फटाफट लेके निकल जाना है, क्योंकि फिर सेल ऑन राइज मार्केट हो जाएगी। ध्यान रखना, फिर मार्केट सेल ऑन राइज हो जाएगी अगर एक बार 43,900 वापस टूटा तो। तो इसलिए इस गिरावट के लिए भी हमने तैयार रहना है। फिर हमने पुट साइड हो जाना है पूरी तरह से, और पुट में रैली एक अच्छी खासी हमें डाउन साइड देखने को मिलेगी। पर अभी अभी फैसला करना मुश्किल है कि पुट साइड रैली आएगी या कॉल साइड रैली आएगी। अभी ये खतरनाक एरिया है, 44,000, 44,150, 43,920, ये सारा एरिया बड़ा ही ट्रैप्ड एरिया है, ये कहीं पर भी फंसा सकती है मार्केट। और इस एरिया से आपने चौकन्ने रहना है, अपने मन पे कंट्रोल रखना है, फटाफट मन इस वहाँ पे मत कूदना। मैं बार बार कह रहा हूँ, मैं आज दोपहर से बार बार चीख चीख के बोल रहा हूँ कि मत कूदो मत कूदो। अब आप, आपने देखा भी होगा एकदम से रेड कैंडल बनी ना, तेज रेड कैंडल, तो इसी चीज़ का मुझे डर था और मुझे ये भी था कि आप लोग कहीं फंस ना जाओ, तो मैं पहले ही एक दो घंटे पहले ही बोलना शुरू कर गया था कि बस करो बस करो, आप आ गया टारगेट, बस करो, कुछ नहीं करना, अब परे हो जाओ मार्केट से और शांति से देखो। देखिए ज़रूरी नहीं होता कि हर टाइम मार्केट में कूदना ही कूदना है, कई बार चुपचाप बाहर बैठे देखो कि होता क्या। अब कल आपने आराम से देखना है कि क्या चौवालीस दो सौ सत्तर निकलता है, क्या तरतालीस नौ सौ टूटता है। अगर तरतालीस नौ सौ टूटा तो हमें क्लियर हो जाएगा कि हाँ जी ठीक है, पुट की तरफ। इसका जो स्टॉप लॉस रखना है आपने, उसमें रखेंगे आप स्टॉप लॉस 43,970 का एसएल रखना, 43,970 का एसएल। और नीचे की ओर इसका जो एसएल रखोगे 44,263 का, वो आपने एसएल रखना है 44,140। 140 क्या, जो आज का हाई है, जो एक एक्सट्रीम एक पोजिशनल टारगेट दिया था मैंने 44,144, फिर वो आपका एक स्टॉप लॉस का काम करेगा। ये चीज़ सपोर्ट बन जाएगी अगर मार्केट यहाँ पे एक बार आ गई तो। तो इसलिए ये वाला स्टॉप लॉस मैंने आपको दिया है। तो ये था bank nifty का ट्रेड सेटअप। अब हम आते हैं निफ्टी पे कि निफ्टी में हमने क्या करना है। तो निफ्टी में सबसे पहले आइए वर्ल्ड मार्केट की चक्कर लगाते हैं कि वर्ल्ड मार्केट में क्या कुछ हो रहा है। देखिए वर्ल्ड मार्केट में जहाँ तक निकई है, हैंग सेंग है, हैंग सेंग स्पेशली दिखाऊंगा 540। इसका कारण भी मैंने बताया था कि ये क्यों भाग रहा है। ये इसलिए भाग रहा है कि चाइना ने अपने लेंडिंग रेट बिल्कुल भी हिलाए नहीं है। मतलब जिस लेंडिंग रेट वो होते हैं जो जिस पे ब्याज देते हैं बैंक्स, तो उस रेट को उसने बिल्कुल नहीं हिलाया, तो ये एक अच्छी बात है। तो इसी खुशी में 540 पॉइंट हैंग सेंग ऊपर है। ये सुबह मैंने कमेंट्री में भी वहाँ बता दिया था टेलीग्राम पे। उसके अलावा निकई में भी आप देखेंगे 150 पॉइंट पॉइंट अप है, क्योंकि अब सबको ये लग रहा है कि आने वाले टाइम में इंटरेस्ट रेट कम होगा, तो उस चीज़ की रैली आने वाले टाइम की अभी चल रही है। ये ध्यान रखना, आने वाले टाइम में जो इंटरेस्ट रेट की कट होंगे आज से तीन महीने, चार महीने, छः महीने बाद, उस चीज़ की रैली अभी चल रही है। तो ये कारण है कि मार्केट काफ़ी प्लस है, सारी की सारी मार्केट अप है। इवन जो हमारी सिंगापुर निफ्टी है वो भी अप चल रही है, वो भी अठारह चार सौ बीस पर वहीं खड़ी है, वो भी यहाँ पर भी द्वंद्व युद्ध चल रहा है सिंगापुर निफ्टी में भी। अब देखते हैं इसका ये क्रॉस होता है या नहीं। अगर सुबह सुबह हमें अठारह पाँच सौ देखने को मिले तो ये समझ लेना फिर हमारा भी अब जो पुआड़े की जड़ है, <laughs> जो वो लेवल है अठारह चार सौ चालीस, चार सौ पचास, वो हमारा फिर गैप अप ओपनिंग में ही क्रॉस हो जाएगा, तो फिर वो बढ़िया रहेगा हमारे लिए। ये, ये लेवल, ऐसे लेवल अक्सर गैप अप ओपनिंग से ही क्रॉस होते हैं। चलती मार्केट में क्रॉस करने काफ़ी मुश्किल है क्योंकि चलती मार्केट में प्रेशर पड़ता है। तो आइए अब इसमें आते हैं क्या करना है। देखिए ऊपर की साइड कॉल आपने तभी लेनी है कि जब तक 18,487 ये क्रॉस ना हो जाए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे रेजिस्टेंस है, तो ये वाली जो हाई लगा हुआ है ये 18,480, 485 के पास है। तो जब तक ये हाई क्रॉस ना हो जाए और उसके ऊपर पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल क्लोज ना हो जाए तब तक आपने कॉल नहीं लेनी। इसका जो स्टॉप लॉस रखना है वो आपने रखना है अठारह चार सौ चालीस, जो हमारा पहले टारगेट था, फिर वो सपोर्ट का काम करेगा। ऊपर की ओर टारगेट क्या रहेंगे? ऊपर की ओर टारगेट जो रहेंगे वो आपके रहेंगे 18,500 50, 568, 583 और 650 तक के रहेंगे। याद रखना कि 18,650, ये मैं एक पोजिशनल ट्रेड भी आपको दे रहा हूं कि 18,650 तक आपको नई रिट्रेसमेंट देखने को मिलेगी। हालांकि छोटी रिट्रेसमेंट बता रहा हूं क्योंकि 18,650 पर फिर से एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। तो आप ये अपनी अपनी पोजिशनल ट्रेड नोट कर लीजिए। मैं अगली पोजिशनल ट्रेड निफ्टी की दे रहा हूं कि अगर डेली बेसिस पर, डेली कैंडल पर 18,490 के ऊपर कल कैंडल क्लोज होती है तो आपको 18,650 आने वाले टाइम में देखने को मिलेगा। तो इसके लिए फिर आपने तैयार रहना है क्योंकि 18,650 पर एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, तो उसी को देखते हुए 18,650 हमारा नेक्स्ट टारगेट रहेगा और उसका जो स्टॉप लॉस रहेगा वही पिछला 18,440। ध्यान रखना, सिर्फ स्टॉप लॉस कितना दे रहा हूं, सिर्फ 50 पॉइंट का, और टारगेट कितना दे रहा हूं, लगभग 200 पॉइंट का। तो ये है पोजीशनल टारगेट। अब हम आते हैं कि अगर मान लो मार्केट टूट गई फिर क्या बनेगा। देखिए, एक बार जहां अगर मार्केट ने डिप लिया 18,300 तक तो इसको आप एक बार बाय जरूर करना 18,300 के डिप को। यहाँ पे आपने स्टॉप लॉस 18,300 का ही रखना है, मतलब इसके नीचे पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल क्लोज हो तब निकलना है। ऊपर की ओर टारगेट 18,380, 390 और वापस फिर से 440 तक के मिल सकते हैं। और इस एरिए में आपको यहाँ पुट बाय करनी चाहिए 18,500 की, और 18,450 के ऊपर पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल क्लोज हो तो ये आपका एसएल होना चाहिए। नीचे की ओर 18,389, 377, 328 और 300 तक का डिप फिर से मिल सकता है। याद रहे यहाँ पे एक द्वंद्व युद्ध चल सकता है बुल्स और बियर्स में। अब उसके बाद अब आते हैं कि मार्केट मान लो और भी टूट गई तो पुट कहाँ ले लेनी है, फिर ये सेल ऑन राइज कहाँ बनेगा। सेल ऑन राइज आपका बनेगा 18,260 के नीचे। जैसे ही 18,300 का पुट राइटर ट्रैप होगा और 18,260 के नीचे मार्केट निकल जाएगी तो आप समझ लेना कि अब सेल ऑन राइज है। फिर 18,245 और 18,221, थोड़ा यहाँ रुक जाना, पुट में प्रॉफिट बुक कर लेना क्योंकि यहाँ 10 एम है, यहाँ से फिर थोड़ी सी रिट्रेसमेंट हो सकता है मिल जाए। और जैसे टू एटीन थाउजेंड टू हंड्रेड टूटे फिर से पुट ले लेना, फिर आपको 18,150 मिलेगा। 18,150 पे यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक करना, कदम कदम पे एक बार ना प्रॉफिट बुक करना पड़ेगा क्योंकि बार बार हो सकता है यहाँ पे लोग कुछ खरीदने आ जाएं। तो ऐसे ही हमने नीचे तक 20 एम तक जाएंगे, 18,050 तक, जहां पे 20 एम, तो 20 एम से हमें एक फिर रिवर्सल देखने को मिलेगा, मतलब 18,000, 18,050 तक हमें फिर एक भारी गिरावट देखने को मिलेगी अगर हम ऊपर के लेवल्स को क्रॉस ना कर पाए। तो ऊपर के लेवल का भी बता दिया, नीचे का भी बता दिया, इधर उधर का भी सब बता दिया। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई जरूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you, धन्यवाद।